नमस्क्रiçãoए दुस्तों सुसान सिंग राजपोत को लेकर जो आज की ख़बर आपको देने वाला हूं ये ख़बर आज तक किसी ने भी नहीं दी ये ख़बर इस ले नहीं दी क्योंकि ये कभी कंफर्म हुए ही नहीं है लेकान आज ये ख़बर confirm हो चुकि है हम सभी लोग की के वद एक ही डिमांड थी कि सुसान सिंग राजपोत मामले में मोदी जी क्यूं चुप है बीजेपी क्यू चुप है जब विपक्ष बदल चुका है सब कुछ बदल चुका है जो गुने गार्थ है उनके सरकार नहीं रही चुप क्यूं है कोई क्यों नहीं आ रही है 41 महीने के बाद परधान मंत्री कार्याले से फोन आये स्पेशल आपको मैंने एक हफ्ते पहले बताया था कि लगातार कई कॉल से गई लाकों की तादाद में कॉल से गई परधान मंत्री कार्याले को भी ग्रह मंत्री कार्याले को भी, CBI को भी गई, CM को भी गई, कई बारा से कॉले गई लेकिन आज ये confirm संग्यान लिया गया है, प्रधान मंत्री कार्याले से कॉल किया गया था, और साफ तोर पर ये बोला गया है कि जितने भी सुसान सिंग राजपूत मामले में, जो भी सुसान केस में जानना चाहते कुछ भी, उस मामले में वो चीज़ों को जल्दी बताया जाए, आप चुपी तोड़ी जाए जो कुछ भी ये खबरे क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, सारी कुछ चीज़े लोगों को बताई जाए प्रधान मंत्री काराले से पहली बार ऐसी खबर आईए क्योंकि पहली बार कॉल गया है आपको कैसी लगी खबर जरूर बताएं, मुझे तो ये खबर सुनके भई, दिल को सुकुन मिला कि आज चलो कम से कम किसी भी तरीके से, जिसको हम कह रहे रहे है कुम्ब करणी या कुछ भी अलग-अलग नाम से बुला रहे थे सो रहे हैं, सो रहे हैं उनको भी जागना पड़ा, जब उनको जागना पड़ा तो फिर सब भागेंगे अब अभी खबरे आएंगे कि ये इदर भाग गया वो धर भाग गया है, हो सकता है मैं ये गारंटी नहीं ले रहा हूँ कि भागेंगे कुछ भी हो सकता है कभी क्या पता किसी चीच का बहाना ले ले कि भाई हम यहां जा रहे हैं, इस बहाने से कहीं ओर चली जाए, या बैठे रहे या फिर हो सकता है एक महीने के सजा हो, फिर रिया के तरीके से बहार आ जाए या बहारी बहार बेल मिल जाए कुछ भी हो सकता है, बता नहीं मुझे इसके बारे में लेकिन इतना तो है कि 41 महीने के बाद में आप पहली बार प्रधान मंत्रिक कारया ले जागा है उनके तरफ से कॉल आया है और सारी चीजे SSR Warrior को बताने के बात करिए किसी बहार जो कुछ भी कर रहे है वो सारी चीज लोगों को बताई जाए आपको कैसी लगी ख़बर ज़रूर बताएं मुझे अमीद है कि आपको अच्छी लगे होगी धन्यवाद